हलो दोस्तो कैसे हैं आप लोग आज का ये निया वीडियो में आपका बहुत सारा स्वागत है मेरा नाम है गोपाल तो दोस्तो आज का इस वीडियो में हम बात करेंगे आइकॉन क्रियेटर आप जो है दोस्तो आइकॉन बना सकते हैं कर सकते हैं उसको एडिट कर सकते हैं अपना मन पसंद तरीके से बहुत ही जबरदस्त प्रोजेक्ट फाइल है दोस्तो एसके चोएर प्रो का आपको जुरूर पसंद आएगा ठीक है दोस्तों मैं रिक्वेस्ट करता हूं आपको आज का इस वीडियो को पुरा लाश्ट तक द से पहले हम क्रेडिट देते हैं आप जो है दोस्तों इन्हें सपोर्ट कीजिएगा दोस्तों फुल सपोर्ट कीजिएगा ये प्रोजेक्ट फाइल के लिए आइकॉन क्रियेटर दोस्तों आप जो है इसमें आइकॉन बना सकते हैं क्रियेट कर सकते हैं यहाँ पर आप आइक रख सकते हैं ठीक है यह देखिए दोस्तों मैं आपको दिखा जेता हूं दोस्तों यह देखिए सेफ भीव आप दोस्तों जो है अपना इमेज को अपना फाइल में सेफ करके रख सकते हैं तो दोस्तों मैं जो है आपको यह प्रोजेक्ट फाइल रन करके बिल्ड करके दोस्त इंस्टॉल करके मैं आपको डाइरेक्ट ही दिखा देता हूँ किस तरह का ये प्रोजेक्ट फाइल है और कैसे काम करता है इसमें कोई एरर बागेरा तो नहीं है ये सब दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ ताकि आपको भी पता चल जाए ठीक है थोड़ा समय ओट कीजिए दोस्तों ये अभी जो है न विल्ड हो रहा है ये हम इसको इंस्टॉल करेंगे और चेक करेंगे चलिए दोस्तों हम इसको चेक कर लेते हैं आइकोन, क्रियेटर आप इसका लोगो देख सकते हैं दोस्तों ये इसका नाम है हम इसको उपन करते हैं दोस्तों उपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का सो कर रहा है दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं इसका आपर क्लिक करके दोस्तों आपको जो भी आइकोन पसंद है दोस्तों यहाँ पर भरा हुआ है फिलाल मैं अहीं सही एक आईकॉन को ले लेता हूं दोस्ते आप यहाँ पर देख सकते हैं कर सकते हैं कंट्रोल करने के लिए यह दिया गया है दोस्तों का पर टॉर्च यह बाद रखना चाहते हैं यह इसके लिए दिया गया है आपका जो icon का color दोस्तो आप यहाँ पर select कर सकते हैं background का color दोस्तो आप चाहे तो यहाँ पर select कर सकते हैं ठीके यह देखिए दोस्तो उसके बाद दोस्तो आप चाहे तो text को add कर सकते हैं जो भी text आपको add करना है दोस्तो आप चाहे तो text को add कर सकते है टेक्स्ट को साइच को आप जूम इन जूम आउट कर सकते हैं दोस्तो यहाँ पर उसके बाद दोस्तो आप यहाँ पर आप देखिए टेक्स्ट को दोस्तो आप जैसा मर्जी दोस्तो आप जो इसको एडिटिंग कर सकते हैं ठीक यहाँ पर बराबर बताया गया है दोस्तो टे चाहिए आप यहाँ पर दे सकते हैं ठीक है और दोस्तो टेक्स्ट का जो स्टाइलिस है वो उसका ओप्सन यहाँ पर नहीं है दोस्तो आप इजीली बना सकते हैं टेक्स्ट का स्टाइलिस का ओप्सन ठीक है दोस्तो आप इजीली बना सकते हैं तो आपको टेक्स्ट का इस टेक्स्ट आपको डाउनलोड करना पड़ेगा, कहां पर डाउनलोड करना पड़ेगा, कैसे डाउनलोड करना पड़ेगा, इसका एक एक्स्ट्रा सप्रेट वीडियो मेरा चनल पर है, दोस्तों, आप जो है, आप जो है, आप जो टेक्स्ट इस टेक्स्ट है, आप उसको क कर सकते हैं आपका file manager में वो download होके रहता है आप वहाँ पर pick करके यहाँ से pick करके दोस्तो आप जो है add कर सकते हैं यह देखिए यहाँ पर एक text stylist है दोस्तो dot tt app यह जो file है यह आपको download करना पड़ता है दोस्तो download करने के बाद आप यहाँ पर नाम दे दीजिएगा उसके बाद ship कीजिएगा तो यह यहाँ पर आ जाएगा फिलाल दोस्तो मेरा जो collection है यहाँ पर मैंने दो तिन इस तरह का by default text set करके रखे हैं दोस्तो आपको यह example दिखाने के लिए दोस्तो मैं आपको देख सकते हैं मैं यहाँ पर text को इसका नाम दोस्तो आप यहाँ पर दे सकते हैं दोस्तो मैं बस आपको जल्दी वीडियो को जदा हम लंबा नहीं करेंगे मैं आपको जल्दी ही करके दिखा रहा हूं दोस्तो टेक्स्ट सॉरी टेक्स्ट स्टाइलिस यह देखिए यह हो गया दोस्तो टेक्स्ट स्टाइलिस आप यहाँ पर इस तरीक से दे सकते हैं इसका साइट स्क्रम कर देंगे 20 उसके बाद इसका जो है स्टाइलिस कर देंगे दोस्तो मैं आपको easy तरीका दिखा रहा हूं, आप किस तरीके से यह बना सकते हैं, जैसा मर्जिय बना सकते हैं मैं बस आपको दिखा रहा हूं, यहाँ पर दोस्तो हम एक spinner ले लेंगे क्योंकि इससे अच्छा होता है, ठीक यह हम ले लेंगे दोस्तो इसका उपर आप किली की कीजिए यह आपका हो गया है दोस्तों और यहां पर आपको क्या करना है यह हो गया आपको इसका जो है डाटा बनाना है दोस्तों यहां पर आपको आना है लिस्ट में एड लिस्ट कीजिए यहां पर स्ट्रिंग आप कस्टम बना सकते हैं मतलब मैं आपको इजी दिखा रहा ह तो दोस्तो इस तरही के साब जो है एक नाम दे सकते हैं spinner मन दे दिया is string दे दिया है कि दोस्तों एक बाइडिफॉल्ट मैंने जल्दी वाजी में एक नाम दे दिया है दोस्तों आपको जो है यह टैक्स्ट का नाम देना है text का नाम one sorry यार मेरे से इतना गलती हो रहा है text one है ये इसके बाद दोस्तो text text two है दोस्तो ये three हो गया है दोस्तो इसे जो है न ये two होगा दोस्तो ये two हो गया है दोस्तो मतलब बाहर बारिस हो रहा है दोस्तो बाहर जो है न काफी दोस्तो भयंकर तरीके से दोस्तों जो है बारिस हो रहा है और यहाँ पर भीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो रहा है दोस्तों टेक्स्ट 3 तो यहां पर दोस्तों हमने टेक्स्ट 1, 2, 3 हमने यहां पर एड़ कर दिया है इसको हम एड़ कर देता है यहां पर उसके बाद दोस्तों भीव में चलता है और यहां पर दोस्तों जो हमने लिया था ना स्पीनर को वह आपको उसका इलेखे इसको आपको डाटा य कर देंगे दोस्तों धीके मतलब इसको जो इसको यह यहां पर यहां पर एड्व कर दिया और यह दोस्तों अब वहने एड़ कर दिया तो दोस्तों यह हमारा हो गया है दोस्तों आपने देख लिया उसके बाद दोस्तों जबी आप यहाँ पर हमारा on item select ठीक है यह मिनीट दोस्तों एक मिनीट इसका ID क्या है हम देख लेते हैं इसका ID है नमबर टेक्स्ट व्यूव 7 ओके हो गया तो टेक्स्ट व्यूव 7 दोस्तों हमारा यहाँ पर आईडी है ओके ओके दोस्तों यहाँ पर हम चलते हैं यह 1 यह 2 यह 3 हो गया है दोस्तों और यहाँ पर हम ले लेते हैं दोस्तो इक्वेल को ले देंगे एक्वेल वान ये टू और ये खिरी और यहाँ पर दोस्तो हम कर देता है जीरो ये दोस्तो ये पोजीशन है दोस्तो पोजीशन ये वान और ये टू दोस्तो ये जो है ये पोजीशन है दोस्तो और कुछ नहीं है दोस्तो ठीक है दोस्तो यह पोजिशन दोस्तो यह क्लिक है आइटेम स्लेक्ट आप देख सकते हैं आइटेम स्लेक्ट जभी यह आइटेम स्लेक्ट किया जाएगा तो क्या होगा तो हम दोस्तो यहाँ पर चलते हैं फ्रंट में यह देखिए यहाँ पर आप आपको यह मिल जाएगा आपको यहां पर शेट कर देना है यहां पर आपको ले के आके यहां पर लगा देना है और दोस्ते यहां पर आपको जो है टैक्स टीवीव 7 शेट कर देना है टैक्स टीवीव 7 आपको शेट कर देना है जो भी आपका फ्रांट स्टैली से दोस्तों य इसको आप जो है एसा ही बोल्ड मतलब जैसा मरजी आप यहां पर स्टाइलिस दोस्तो सेलेक्ट कर सकते हैं आपको पता होगा इसके बारे में अगर आप और दोस्तो मैंने गलती कर दिया है आप यहाँ पर डायलोग दे सकते हैं मैंने इसको कैंसिल करता हूँ दोस्तो आप जो है ना इसको जो है यहाँ पर मैंने सिलेक्ट नहीं किया है आप जो है इसको डायलोग कर सकते हैं या फिर ड्रॉप एंड डाउन कर सकते हैं डायलोग का मतलब है आपको निच्चे एक option सो करेगा तो हम इसको dialogue में change कर देते हैं क्योंकि देखने में काफी खूबसूरत लगता है दोस्तो बाकी आप जो है अपने तरीके से edit कर सकते हैं जैसा मर जी आप ऐसा ही UI design बना सकते हैं मतलब मैं बस आपको by default एक example दिखा रहा हूँ बना के यह कैसे काम करता है आप जैसा मर जी आप बना सकते हैं बहुत सरे तरीका है बनाने के जैसा design आपको पसंदे जिस्तरा का आप बनाना चाहते हैं बना सकते हैं लेकिन यह जो activity है कैसे काम करता है वो मैं आपको बस दिखा दे रहा हूँ एक example दिखा रहा हूँ दोस्तो ठीक है हम इसको open करते हैं दोस्तो open करने के बाद हम यहाँ पर कोई भी एक text को enter करते हैं जैसे कि हम अपना ही दोस्तो YouTube channel का नाम लिख देते हैं दोस्तो आउरा party मैंने यहाँ पर लिखा है text को enable करते हैं और यहाँ पर text आ गया दोस्तो इसका size को दोस्तो हम थोड़ा सा बढ़ा देते हैं ताकि आपको भी देखने के लिए मिले इसका जो है दोस्तो color को दोस्तो हम जो है क्या करेंगे white कर देते हैं ताकि आपको अच्छी से देखने के लिए मिलेगा और यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं यह देखिए और दोस्तों मिश्टेग हो गया यह यहाँ पर होता इसको मैंने यहाँ पर कर दिया है एक मिनित दोस्तों यह जो है न यहाँ पर होगा हाँ और दोस्तों यहाँ पर आमें और एक चाहिए ये होगा दोस्तो तू ये जिरो में कुछ नहीं चाहिए वान तू ये थिरी होगा दोस्तो थिरी होगा हाँ ये हो गया है ये जिरो किलिक नहीं होगा दोस्तो इसको हम साइच कर देता है ठीक है यह zero zero दोस्तो जो है वो click नहीं होगा वो बस मैं नाम के लिए दिया है ठीक है नाम के लिए हम इसको दुबारा run करते हैं तो दोस्तो जहां पर हमने था वहां पर हम आ चुके हैं यहां पर देखिए text islis लिखा हुआ है दोस्तों यह dialogue में वो कर रहा है बएस नम के लिए दिया है अगर आप इसका पर क्लिक आंगे तो कोई काम नहीं करेगा ठीक है और आप यहाँ पर ऑन का पर कुलिक करते हैं तो आप यहा पर दोस्तों देख सकते हैं जो टेक्स्ट का स्टाल से दोस्तोट को चेंज हो गिया है अगर दोस्ता हम यहाँ आफर एंट यहाँ पर देख सकते JEN करना चाहते हैं इसको जो है न तरफ प्रॉफेस्ट्रेशनल टाइब का बना सकते हैं दोस्तों और भी तगड़ा application आप बना सकते हैं यह सीख करके ठीक है और भी नियाने activities आप इसमें add कर सकते हैं दोस्तों ठीक है और यह जो project file है दोस्तों अगर आप इस project file को download करना चाहते हैं तो यह जो वीडियो आप देख रहे हैं इसी वीडियो का description में आप च कीजिएगा दोस्तों हमारे यूटूब चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिएगा जो भी सावाले आपका जो भी कोसान है दोस्तों आप जरूर कमेंट कीजिएगा और इस वीडियो को आपना दोस्तों के पास जरूर सेर कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब करके जाएगा दो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों अभी के लिए इतना ही बाबाई